हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel knowledge and education adda में। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे रेस्पिरेशन इन ह्यूमंस। दोस्तों, इसके प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया रेस्पिरेशन इन प्लांट्स, इसके अलावा इंसेक्ट्स और जो बहुत सारे एनिमल्स होते हैं उनमें भी रेस्पिरेशन कैसे होता है, क्योंकि दोस्तों सभी में लंग्स नहीं होते हैं, सभी में अलग अलग टाइप का रेस्पिरेशन होता है। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा मछलियों में गिल्स होता है और प्लांट्स में रेस्पिरेशन उनके स्टोमेटास वगैरह से होते हैं, उनके पोर्स से होते हैं। तो इस टाइप का जो भी हमने डिस्कशन किया है इसके अभी प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कशन कर लिया है। ये है रेस्पिरेशन का पार्ट टू, जिसमें आप देखेंगे रेस्पिरेशन इन ह्यूमन। फ्रेंड्स, उसके पहले चलिए एक बार हम यहाँ पर थोड़ा सा और डिस्कस कर लेते हैं और अपने प्रीवियस वीडियो का एक बार यहाँ पर एक, एक बार समरी देख लेते हैं जो हमने पढ़ा है। दोस्तों, यहाँ पर एक बात मैं आपको और बताना चाहूँगी। अक्सर आप नहीं, आप ये सोचते होंगे कि मैं वाइट बोर्ड वगैरह में क्यों नहीं पढ़ाती, क्योंकि उसमें आपको क्या होगा, फिर आपको सोचना पड़ेगा, नोट्स बनाना पड़ेगा। यहाँ पर मैं आपको जो भी पढ़ाती हूँ वो नो, नोट्स आपको बना बनाया मिल जाएगा। बस आपको क्या करना है, उसको समझना है, देन इसको आप पॉज करके आराम से यही नोट्स आप बना सकते हैं और जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं फ्रेंड्स मेटाबॉलिज्म यानी कि उपापचय। उपापचय दो टाइप का होता है, एक होता है एनाबॉलिज्म, दूसरा होता है कैटाबॉलिज्म। दोस्तों एनाबॉलिज्म वो होता है जिसमें जितनी भी सृजनात्मक क्रियाएं होती हैं वो एनाबॉलिज्म में होती हैं, और जो हमारी कैटाबॉलिज्म होती है उसमें विखंडनात्मक यानी कि जितनी भी ब्रेक वाली प्रोसेस होता है वो इसमें होता है। जैसे हम कहें कि सांस लेना, श्वसन, श्वसन में क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर क्या होता है, विखंडन होता है। लेकिन वही हम कहें कि फूड, तो फूड हमारा जो है वो एनाबॉलिज्म में आएगा, यानी कि डाइजेशन जो होगा वो एनाबॉलिज्म में आएगा। तो आज हम यहाँ पर देखते हैं कि कैटाबॉलिज्म क्या होता है। तो हम पढ़ते हैं श्वसन। दोस्तों आपको मैंने अभी प्रीवियस वीडियो में ही बताया है, तो उसका एक बार रिकॉल देख लेते हैं। यहाँ पर क्या है कि श्वसन दो टाइप से होते हैं, एक एरोबिक और एनएरोबिक रेस्पिरेशन। एरोबिक रेस्पिरेशन वो होता है जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होता है, जैसे कि ह्यूमंस में होता है। एनएरोबिक रेस्पिरेशन वो होता है जैसे कि बीजों में या फिर ईस्ट वगैरह में होता है, यानी जो भी बीज होते हैं वो अपनी विश्रामावस्था में इसी टाइप का रेस्पिरेशन करते हैं। और यहाँ पर दोस्तों आपको पता है कि एरोबिक रेस्पिरेशन में क्या बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है और वाटर और कुछ यहाँ पर एनर्जी हमें मिलती है। बट एनएरोबिक रेस्पिरेशन में क्या होता है, यहाँ पर एथिल अल्कोहल बनता है, देन यहाँ पर ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है और साथ में यहाँ पर कुछ एनर्जी मिलती है। तो ये जो रेस्पिरेशन है, यहाँ पर हमने इसको प्रीवियस वीडियो में देख लिया है एनारोबिक रेस्पिरेशन। अब इस वीडियो में हम पढ़ते हैं एरोबिक रेस्पिरेशन। दोस्तों यहाँ पर जो रेस्पिरेशन है एरोबिक रेस्पिरेशन है ये दो टाइप्स के होते हैं, एक होता है एक्सटर्नल, दूसरा होता है इंटरनल। यानी कि एक होता है एक्सिलेशन, दूसरा होता है इनहेलेशन। हम यानी कि सांस लेते हैं और बाहर को उसको निकाल देते हैं। दोस्तों यहाँ पर एक आपको बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात बताना चाहूँगी कि हम लोग क्या करते हैं कि वातावरण से जो भी गैसें लेते हैं, क्या उसमें ऐसा थोड़ी है कि हम उसमें ऑक्सीजन को बस केवल छान कर ले लिए, हमारे नाक से निकल के अंदर फेफड़े में चली गई, तो ऐसा तो नहीं होता है, क्योंकि वायु में सभी गैसें प्रेजेंट होती हैं। तो उसमें क्या है, नाइट्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, वाटर वेपर भी है, इसके अलावा बहुत सारी गैसेज होती हैं। तो यहाँ पर कुछ आपको इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँ कि जब हम जब हम नाइट्रोजन लेते हैं दोस्तों, तो आपको पता है नाइट्रोजन 78% परसेंट इन्वायरमेंट में क्या होता है, मौजूद होता है, ऑक्सीजन 21% परसेंट होता है, कार्बन डाइऑक्साइड 0.03 परसेंट होते हैं और वाटर वेपर तो फ्लक्चुएशन करता है, यानी कि घटता बढ़ता रहता है। बट हम क्या करते हैं कि हमने जो अपने सांस से लिया, क्या हम सभी का ऑक्सीडेशन सभी सभी का यूज़ करते हैं? तो ऐसा तो नहीं है, हमें बस केवल ऑक्सीजन ही तो चाहिए अपने रेस्पिरेशन को कंप्लीट करने के लिए, इसके अलावा बाकी गैसेस तो हम निकाल देते हैं। पर यहाँ पर दोस्तों आपको ये भी पता होना चाहिए कि हम कितनी मात्रा में कौन सी गैस निकालते हैं। दोस्तों हम 78% नाइट्रोजन लेते हैं और 78% ही पूरा अपने मतलब नसल कैविटी से निकाल देते हैं। ऑक्सीजन जो है हम 21% लेते हैं और 17% ऑक्सीजन हम रिलीज़ कर देते हैं, बाकी बचे हुए हमारे जो ऑक्सीजन होते हैं 4% हम सिर्फ उन्हीं का यूज़ करते हैं अपने रेस्पिरेशन में। और यहाँ पर आपको बहुत ही आ, अलग बात पता चल रही है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है हम लेते तो 0.03 परसेंट है बट रिलीज़ करते हैं 4 परसेंट। यहाँ पर क्या होता है कि हमारी बॉडी से और भी जितने भी कार्बन डाइऑक्साइड गैसेस बनती हैं वो सभी जो होती है वो निकाल दी जाती हैं। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं HUMAN RESPIRATORY SYSTEM के बारे में। दोस्तों ये है HUMAN RESPIRATORY SYSTEM का डायग्राम। अक्सर आपको कंफ्यूजन होता है कि हम इसका डायग्राम कैसे बनाएं, तो चलिए हम एक बार इसे अच्छे से समझ लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर हमने आपको, आपको मैंने यहाँ पर पॉइंट वाइज भी लिख करके दिखा दिया है कि आपको कंफ्यूजन ना हो कि इसमें हम पहले हमारा वायु है यानी कि जो एयर है वो कहाँ जाएगी, क्या होगा, कैसे होगा, हमने उस, हम, मैंने उसको एक एक चीज़ को अच्छे से यहाँ पर दिखा दिया है कि कैसे काम करता है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख रहे हैं हमारे नॉस्ट्रिल्स होते हैं जिसे हम नासा छिद्र कहते हैं। देन हमारा सेकेंड होता है नसल कैविटी जिसे हम नासा गुहा कहते हैं, जहाँ पर एयर क्या कर रही है, एंटर कर रही है। देन हमारा थर्ड होता है दोस्तों फेरिंग्स जिसे हम ग्रसनी कहते हैं। फिर उसके बाद हमारा एयर जो है वो जाता है लैरिंग्स में जिसे हम वॉइस बॉक्स भी कहते हैं यानी कंठ या फिर स्वर यंत्र कहते हैं। देन हमारा जो एयर है वो जाता है एपिग्लॉटिस में। मैंने आपको अभी बताया था डाइजेस्टिव सिस्टम में भी कि ये एक ऐसा ढक्कन होता है जो कि खाना खाते समय क्या होता है, बंद रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है, एपिग्लॉटिस जो है वो बंद रहता है, लेकिन जब हमारा क्या होता है एयर उसमें जाता है तो ये खुल जाता है फिर हमारा होता है फिफ्थ पॉइंट पे हमारा होता है ट्रैकिया, जिसे हम विंड पाइप कहते हैं, यानी कि श्वास नली। देन हम यहाँ पर क्या देखते हैं, ये जो श्वास नली होती है ये कई पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है। तो ये जो पार्ट्स होते हैं श्वास नली का, ट्रैकिया का, इसे हम बोलते हैं ब्रोंकाई, यानी श्वसनी। ट्रैकिया जिन पार्ट्स में डिवाइड होती है उन्हें हम कहते हैं ब्रोंकाई। और ये ब्रोंकाई जो होते हैं वो आगे चल कर के फिर से अगेन फर्दर डिवाइड होते हैं, जिसे हम बोलते हैं ब्रोंकियोल्स, यानी श्वसनिकाएँ। फ्रेंड्स, ये जो है ब्रोंकाई एंड ब्रोंकियोल्स, ये क्या होते हैं, ये आपस में डिवाइड होने के बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कुछ बॉल्स टाइप के आपको छोटे-छोटे यहाँ पे बबल्स जैसे दिख रहे हैं, दैट्स कॉल्ड एल्वियोलीज, जिसे हम क्या कहते हैं, वायु कोष्ठ कहते हैं। और ये जो होते हैं वो करोड़ों में होते हैं, लगभग आप मान के चलिए तीस करोड़ के लगभग इनकी संख्या होती है। इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों ये जो एल्वियोलीज होते हैं ये बहुत सारे ब्लड वेसल्स से क्या होते हैं, जुड़े रहते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, ये जो ब्लड और ये जो सेल्स ये मिल जाते हैं जब ब्लड वेसल्स, जिन्हें हम कैपिलरी, ब्लड कैपिलरीज भी कहते हैं या फिर वीनस कैपिलरी भी कहते हैं। दोस्तों ये क्या होता है ना कि ये जो ऑक्सीजन है हमारा वो जाता है सेल्स में, क्योंकि अभी मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया है कि सेल्स ही जो होती है वो ह्यूमन फंक्शन के लिए होती है, मतलब कि पूरा ह्यूमन बॉडी ही सेल से बना है। तो वर्क करने के लिए ऑक्सीजन चाहिए सेल्स को। तो ये जो हमारे ब्लड वेसल्स होते हैं ये कनेक्ट होती हैं सेल्स से, देन इसी सेल्स को क्या मिलता है, एनर्जी मिलता है, जो कि कहाँ जाता है हमारे, ये ऑक्सीजन जाता है माइटोकॉन्ड्रिया में, और फिर इसी से क्या होता है, हमें एनर्जी मिलती है एटीपी के फॉर्म में, जिसका आपने अभी रिएक्शन भी देखा है कि किस टाइप से ग्लूकोज ब्रेक होता है और हमें ऑक्सीजन, और हमें क्या मिलता है, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हमें एनर्जी मिलती है। तो ये है हमारा पूरा एक स्ट्रक्चर जिसे आप इस टाइप से समझ सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर क्या होता है ना कि ये जो हमारे ऑक्सीजन जैसे एंटर किया तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या होता है ना कि इसमें बाहर कैसे निकलता है, यहाँ पर कुछ प्रोसेस होता है। जैसे फिजिकली प्रोसेस आप कह सकते हैं कि आपको पता है कि एयर जो होती है वो लो प्रेशर से हाई प्रेशर की ओर ही क्या होती है, सॉरी हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर ही जाती है। तो उसी का यहाँ पे एक प्रोसेस है, अभी आप समझेंगे, आपको समझ में आएगा। उसी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड क्या होती है, बाहर निकलती है। हम यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं दोस्तों ब्रीदिंग किसे कहते हैं। तो ब्रीदिंग क्या होता है, जिसे हम कहते हैं श्वास श्वासोच्छ्वास। हिंदी थोड़ा इसका थोड़ा अलग लगता है। इसमें क्या होता है, ये दो टाइप का होता है, इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन, जिसे हम निःश्वसन और निःश्वसन कहते हैं। यानी कि इंस्पिरेशन क्या होता है, सांस को अंदर लेना, और एक्सपिरेशन क्या होता है, सांस को बाहर छोड़ना। दोस्तों जब हम इंस्पिरेशन करते हैं तो क्या होता है कि हमारे फेफड़े का जो दाब होता है वो कम हो जाता है, और वायुमंडल की तुलना में हमारे अंदर जो फेफड़े का दाब होता है वो कम होता है। फिर हमारा डायाफ्राम क्या होता है, वो फूल जाता है।
तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये भी एक पार्ट है रेस्पिरेशन में डायफ्राम। ये क्या होता है, ये फूल जाता है और जैसे ही यहाँ पर क्या होता है, इसका जो दाब है वो वन से थ्री एम एम एच जी हो जाता है। और जैसे ही हम सांस को छोड़ते हैं तो यहाँ पर जो दाब है वो एक से दो एम एम एच जी हो जाता है, जिसकी वजह से यहाँ का जो दाब होता है वो बढ़ जाता है और प्रेशर पड़ता है। जब दाब बढ़ेगा तभी तो प्रेशर पड़ेगा, तभी तो वायु जो होगी वो सांस लेने के बाद मतलब जो एक्स्ट्रा वायु होगी वो बाहर निकलेगी। और फिर क्या होता है कि फेफड़े में वायुमंडल की तुलना में क्या होता है, दाब बढ़ जाता है। आप ये कॉन्सेप्ट को एक बार फिर से समझिए। अब जब हमने क्या किया, सांस अंदर लिया, तब क्या हुआ कि फेफड़े में दाब जो है वो कम हो जाता है। किसकी तुलना में, वायुमंडल की तुलना में, यानी यहाँ पर प्रेशर कम हो गया। पर जैसे ही हम यहाँ पर एयर को रिलीज़ कर दिए, हमारे फेफड़े से बाहर निकली, तो वहाँ पर क्या होता है, सांस छोड़ने पर जो हमारे फेफड़े का दाब होता है वो वायुमंडल की तुलना में क्या होता है, बढ़ जाता है। अब ये वायु फेफड़े में जाती है, जहाँ पर बहुत सारे बैलून्स लाइक जैसे जिसे हम वायु कोष्ठ यानी कि एल्वियोलीज कहते हैं। यहाँ पर क्या होता है, हमारे जितनी भी एल्वियोलीज होती हैं ये भी फूल जाती हैं। इनमें जब एयर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, ये फूल जाती हैं। फिर क्या होता है, फिर दोस्तों ये जो हमारी एल्वियोलीज होती हैं ये जो करोड़ों में होती हैं, इन्हें इन वायु कोष्ठों की संख्या लगभग करोड़ों में होती है, लगभग तीस करोड़ मान के चलिए। तो ये दोनों फेफड़े को मिलाकर इतनी होती हैं। फिर क्या होता है, आप ये समझिए एल्वियोली है हमारा, ठीक है, ये एल्वियोलीज है, देन इससे कनेक्टेड है हमारी क्या, ब्लड वेसल्स कनेक्टेड है। अब यहाँ पर क्या होता है कि जैसे सी ओ टू और ओ टू जो है उनका साधारण विसरण होता है, उनके द्वारा ही ये इसमें जैसे ये एल्वियोली है, एक एल्वियोली का यहाँ स्ट्रक्चर आपको दिखा रही हूँ मैं, इसे समझिए कि यहाँ पर एयर इंटर किया, ठीक है, सी ओ टू गया और ओ टू भी गया और इसमें क्या किया, प्रवेश किया। लेकिन इसमें क्या होता है, ये दोनों अलग अलग होते हैं, ओ टू और सी ओ टू क्या होते हैं, दोनों अलग अलग होते हैं। अब हम यहाँ पर क्या है, ओ टू और सी ओ टू का डायरेक्शन देखेंगे कि कैसे होता है और कैसे सी ओ टू बाहर निकलती है और कैसे ओ टू जो है वो ब्लड वेसल से होते हुए हमारे हार्ट में जाता है। यहाँ पर आप देखिए कैसे होता है क्या, for O two direction, O two का डायरेक्शन हम समझते हैं। पहले हम देखते हैं कि हमारा जो एल्वियोलर एयर होता है उसका दाब कितना होता है। उसका दाब हम मान, वहाँ पर जो दाब होता है वो हंड्रेड एम एम एच जी होता है, यानी कि कितना है, ज़्यादा है। और जो हमारे वीनस कैपिलरी होती हैं यानी कि जो ब्लड वेसल्स होती हैं उनका जो दाब होता है वो thirty seven M M H G होता है। अब यहाँ पर क्या होगा दोस्तों कि ओ टू का जो प्रेशर होगा, ओ टू का जो डायरेक्शन होगा वो हंड्रेड एम एम एच जी से thirty seven thirty seven M M H G के ओर होगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो एयर होती है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर ही क्या होती है, वो जाती है। तो आपको पता है दोस्तों कि यहाँ पर जो हमारा ये एल्वियोलीज है, इसमें जब एयर गया, इसका जो प्रेशर है वो ज़्यादा है और यहाँ पर जो ब्लड वेसल्स कनेक्टेड है इनके प्रेशर कम है, जिसकी वजह से एयर जो है वो इन ब्लड वेसल्स में चली जाएगी। एयर में कौन सी एयर? ऑक्सीजन। ये जाएगी ब्लड वेसल में क्योंकि इसका दाब क्या है, कम है और ऑक्सीजन जो है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर जाएगी, तो यहाँ पर एल्वियोलिस से होते हुए वो चली जाएगी ब्लड वेसल्स में। अब यहाँ पर ब्लड वेसल्स में चली गई तो ओ टू, अब बचा हमारा C O two. C O two का डायरेक्शन कैसे जानेंगे? तो सी ओ टू का जो डायरेक्शन होता है वो एल्वियोलर एयर का जो दाब होता है वो 40 एम एम एच जी होता है जब सी ओ टू एंटर करता है। दोनों ही अलग अलग टाइप से होते हैं। तो जब इसका प्रेशर पड़ता है सी ओ टू का तो 40 एम एम एच जी होता है और ब्लड ब्लड कैपिलरीज जो होती हैं उनका जो वीनस कैपिलरीज का जो प्रेशर होता है वो 46 एम एम एच जी होता है। अब आप यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि जो हमारा एल्वियोलीज है इसका प्रेशर क्या है, ज़्यादा, इसका प्रेशर कम है और जो ब्लड वेसल्स हैं इनका प्रेशर क्या है, ज़्यादा है। तो आपको पता है कि एयर जो है वो क्या करेगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर में जाएगी, जिसकी वजह से सी ओ टू जो है वो हमारे वीनस कैपिलरी में जा, ना जा करके वापस से क्या होती है, फेफड़े से हमारे नसल कैविटी से होते हुए बाहर निकल जाती है और सी ओ टू फेफड़े से बाहर निकल जाता है। फिर यहाँ पर दोस्तों क्या होता है कि हमारा जो हीमोग्लोबिन है उसमें क्या होता है, ऑक्सीजन, मतलब कि हीमोग्लोबिन क्या करता है, ऑक्सीजन को बांध लेता है, फिर उसी ऑक्सीजन का हम यूज़ करते हैं, फिर अपना हमारा ये जो ब्लड है वो जाता है हार्ट में, फिर हमारा स्टार्ट होता है फ्रेंड्स वहाँ पर क्या परिसंचरण, तो वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम हार्ट वगैरह के बारे में देखेंगे। यहाँ पर बस आप इतना देखिए कि हीमोग्लोबिन का कलर सभी में मतलब कि अलग अलग होता है, जैसे कि हीमोग्लोबिन बैंगनी रंग का लगभग होता है, ये लौह युक्त होता है और लगभग इसका लाल चटक रंग होता है, लेकिन सब में ये अलग अलग होता है। जैसे मोलस्का आर्थ्रोपोडा में ब्लड का जो रंग होता है वो ब्लू होता है और ग्रीन होता है। और इसी टाइप से क्या होता है कि सब में अलग अलग टाइप के कलर्स होते हैं दोस्तों। आपको बस इतना समझना है कि हमारा जो सी ओ टू है वो हाई प्रेशर से क्या किया, लो प्रेशर की ओर गया, इसी वजह से फेफड़े से बाहर निकल गया और ओ टू जो थी वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर में गई और फिर उसके बाद ब्लड वेसल से होते हुए वो निकल के चली गई हमारे हार्ट में। इसको आप इस टाइप से और समझिए कि जैसे मान के चलिए हमारा क्या है, आ, ये ब्लड वेसल्स है, ओके, आ, तो ये ब्लड वेसल्स हैं दोस्तों। फिर ये क्या है, आ, मतलब ये एल्वियोलीज हैं, देन ये हमारी इसी से कनेक्ट रहती हैं क्या, ब्लड वेसल्स। तो आपको पता है ये ब्लड वेसल्स हैं, वेसल्स यहाँ पर क्या है कि इनमें ऑक्सीजन है, क्या है, ऑक्सीजन है। यही ऑक्सीजन जो है दोस्तों क्या होगा कि अब ये ऑक्सीजन गया और ये हमारे जो वेसल्स हैं ये जा रही हैं किसमें, सेल में। किसमें जाएंगी ये, सेल्स में जाएंगी। तो आपको पता है सेल्स में जाएंगी तो सेल्स में क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया। और आपको पता है माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहा जाता है, पावर हाउस कहा जाता है। ऐसा क्यों कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया होता है दोस्तों, ये जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है, इसमें क्या होता है कि इसमें एनर्जी निकलती है कि एटीपी के फॉर्म में हमारी एनर्जी निकलती है एटीपी के फॉर्म में, जिसे हम एडिनोसिन ट्राईफॉस्फेट कहते हैं। यहाँ पर फॉस्फेट के क्या है कि यहाँ पर तीन मॉलिक्यूल्स मिलकर के यहाँ पर एटीपी बनाते हैं और यही हमें एनर्जी देते हैं। तो दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि ये हमारे जो ब्लड वेसल्स हैं वो क्यों ऐसे होती हैं। यहाँ एल्वियोली से ऑक्सीजन गया, देन ये ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन के साथ कनेक्ट होकर के सेल्स में गया, फिर यही सेल्स में माइटोकॉन्ड्रिया उसको एटीपी के फॉर्म में एनर्जी हमें प्रोवाइड करता है और फिर वही एनर्जी का हम यूज़ करते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, इन सबको फैलाने का काम जो है, डीऑक्सीजनेटेड और ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है, इन सबको फैलाने का काम जो है वो हमारे हार्ट करते हैं। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे हार्ट का फंक्शन वगैरह कैसे होता है और परिसंचरण तंत्र के बारे में देखते देखेंगे। तो ये था हमारा आज का वीडियो HUMAN RESPIRATORY SYSTEM के ऊपर। आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you so much for watching. और दोस्तों वीडियो को पूरा देखा करिए।